हेलो दोस्तों नमस्कार। हमारे हाथ में बीरबैक कंपनी द्वारा बनाया गया FORTIZEL। दोस्तों इस FORTIZEL का यूज हम अपने पशु में कब, कहां और कैसे कराते हैं, मैं आज आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। दोस्तों यह 250 एम एल के पैक में आपको मार्केट में मिलेगा। दोस्तों इसका यूज हम कहाँ करते हैं, जहाँ पे आपके पशु का दूध बढ़ाना चाहते हो, जहां आपकी गाय भैंस दूध कम देती है, आप दूध बढ़ाना चाहते हो, वहां पे आप इस FORTIZEL का यूज करवा सकते हो। क्या आपने देखा होगा कभी-कभी आपके पशुओं का दूध ऑटोमेटिक गिर जाता है, ऑटोमेटिक दूध कम हो जाता है, तो वहाँ पे आप इसका यूज करा सकते हो। ढाई सौ एम एल आपको पूरा एक साथ देना पड़ेगा अपने पशु में, गाय भैंस में। उसके साथ साथ इसमें कैल्शियम, फास्फोरस और मैग्नीशियम पाया जाता है। और उसका यूज और कहाँ कहाँ पे करते हैं, जहाँ पे आपके पशु को कीटोसिस हो गया है, मिल्क फीवर हो गया है। दोस्तों मिल्क फीवर में इसका यूज मुख्य रूप से हम करते हैं। मिल्क फीवर में होता क्या है, पशुओं में कैल्शियम फास्फोरस की कमी हो जाती है, जिससे पशु गोबर पेशाब करना बंद कर देती है। और ब्याने से पहले और ब्याने के बाद ही ऐसा होता है, क्योंकि ब्याने से एक हफ्ते पहले और ब्याने के एक हफ्ते के अंदर ही पशु को मिल्क फीवर होता है। मिल्क के मिल्क फीवर में पशु आपकी बैठ जाएगी, बैठ जाएगी, उठ ही नहीं पाती है। तो जहाँ भी आपकी पशु बैठ जाए, उठ नहीं पाए, आप वहाँ पे इस जेल का यूज अपने पशुओं में करवा सकते हैं। इसका यूज कैसे कराना है यह भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। बहुत ही आसानी से आप इसका यूज करवा दोगे। उसके साथ साथ आपको यह ढाई सौ एम एल का आता है, पूरा एक साथ देना पड़ेगा। उसके साथ साथ जहाँ पे आपकी पशु प्रोलेप्स दिखाती है, जोर मारती है, वहाँ पे भी आप इसका यूज करवा सकते हो। उसके साथ साथ जहाँ पे आपकी पशु सुस्त हो गई है, कमज़ोर है, उठ बैठ नहीं पाती है, उठने बैठने में समस्या होती है, वहाँ पे भी आप इस जेल का यूज अपने पशुओं में करवा सकते हैं। उसके साथ साथ और कहाँ कहाँ पे आपने देखा होगा आपकी पशु ब्याने वाली है, ब्याने के करीब है, ब्या गई है। होता क्या है, ब्याने के बाद हमारी पशु की हड्डियाँ हड्डियाँ दिखाई देने लगती है, कमज़ोर हो जाती है, दूध पर नहीं आती हैं, तो उन जगहों पे भी आप इसका यूज करवा सकते हैं जहां पे आपके पशु ब्याने के बाद सुस्त कमज़ोर होती हैं, हड्डियां दिखाई देती हैं, भूख सही से नहीं लगता है, सही से दूध पे नहीं आती है, तो वहां पे भी आप इस FORTIZEL का यूज अपने पशुओं में करवा सकते हो। तो यूज कैसे कराना है आप इस वीडियो में देख सकते हो। आपको ढाई सौ एम एल पूरा एक साथ अपने पशु को देना पड़ेगा। आपको बहुत ही सावधानी से इस दवा को पिलानी पड़ेगी कि ये दवा कहीं भी गिरे ना, नहीं तो आपका लॉस हो जाएगा। बहुत ही बारीकी से आपको इस दवा को अपने पशु को पिलाना है।
उसके साथ साथ आपको पिलाते समय एक बात का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है कि पशु का जीभ हमेशा अपने हाथ से पकड़कर जीभ के ऊपर इस दवा को पिलाएं, ताकि आपके पशु आसानी से इस दवा को ले सके। नहीं तो आपके ने देखा होगा आपके पशु को कभी-कभी डेड भी हो जाता है इस दवा को पिलाने से। इस दवा को नहीं बल्कि अगर आप कोई सा भी दवा पिलाते हो, सावधानी से नहीं पिलाते हो तो समस्या हो सकती है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे प्यारे दोस्तों।